साबित हम लोग कागजात दे दिये हैं कि अपराधिक चरित्र वाले बेखती हैं उनके पर जो क्रिमिनल केसेज है उसको एनेक्स करके कोट में दाखिल कर दिया है और कोट भी उसको अब्जर्ब किया है उसको अपने आदेश में कि हाँ दिजार्दा डॉक्मेंट्स जो सो करत चुर्वत थ ide encore देख देख रहेए और जम्ता का दबाव है जम्ता थ्रस्थ है काम भी नहीं हो रहा है काम भी बादित हो रहा है जो जुम पाय थे तर तो वह पता है वकिल-ठाथ मकोई पता है और अब सब लोग जान चुके हैं कि वो अपराधी परविटी की हैं और इसमें तो सदस्ता रद हो नहीं है हर हाल में होना है अबिषेक देखें बिहार में जोस तरीके से बिते दिनों नगर निकाई चुना हुआ था इसको देखते हुए पट्ना के वाड नमबर चुवालिस के सदस्त सतेंदर यादों ने अपना हलफनावा में तमारम अपने अपराथी छबी को शुपा लिया था जिसके बाद यान में लिया गया और दिसके बाद माला चिनहा पट्ना के सिविल कोट पहुची है तो वही आधी वक्ता है माला चिनहा के क्या कुछ कह रहे है वो सुल्या था एक एलेक्शन केस फाइल किया गया वन आप 23 ग्राउन था कि जो उसमें कंटेस्ट किये वो गलत नॉमिनेशन देकर कंटेस्ट करके सम्हाव और दी अदर ही एज मैनेज्ट तू विन दा एलेक्शन वाट कॉंसलर का वी हब चैलेंज की नहीं उनका जो नॉमिनेशन पेपर था उसमें तक्षियों को छुपा लिया गया और उन पर अपराधिक चरितर के बेक्तित है उन सब बात को छु करनियों का एक ही हल आश्वेल लाइफ डियाबिटेस फ्री लाइफ उसी बात को लेकर में ली हम लोग चैलेंज किये अभी फिर इस मामले को लेकर अंडेबूर कोर्ट में भी हम लोग फाइल किये वहां से यह अबजर्बेशन हुआ किये इसा कि इन गविड़ी वह उसका में लेकर इस समय ने रहे हैं आज भी देट था बट ओनली टाइम टेकिंग टाइम आफ तर ताइम अब आसा है हम लोग वेट कर रहे हैं जब ज़वाब दें तो इसका सुनवाई जलद होगा जैसा कि ओंड़ेबूल कोर्ट फिक्स कर दी ह है टाइम की विदीन ए येर इट सुट भी डिस्पोल दो अब तो नियाले पर डिपेंड करता है जब तर्थ पाया जाएगा उनके विरुध तो जाना चाहिए ऐसा अगली सुमाई अभी तिथी निर्धायत नहीं हो लेकिन जल्दी ही विदीन 29 अब इस मंथ आज यही हुआ यह प्रेट फोर टाइम अगेन लाइक प्रिवियर्स तो फिर उनको टाइम मिला है जाज का आदेश नहीं उनको जवाब पहले देना है जवाब देना है जवाब दे देंगे तो गवाही हो जाएगी बिल्कुल भरोसा है न्याला पर तो ही आस्था है तब तो किया जा रहा है वी यार वी यार लौ अबाइड इसिर्जन वी फुल फिट अपन दे लौ एन कोट अप जस्टिस एक सवाल है सर कि क्या यह साबित हो गया है कि उन्होंने अपने नमंकन में जुन पर आप राधिक मुकदमे थे उन्हों छुपाया साबित हम लोग कागजात दे दिये हैं कि अपराधिक चरित्र वाले बेक्ति हैं उनके पर जो क्रिम्नल केसेज है उसको एनेक्स करके कोट में दाखिल कर दिया है और कोट भी उसको अब्जर्ब किया है उन्रेवल कोट अपने आदेश में क इजार्दे डॉक्मेंट्स जो सो करता है कि अपरसन हुई हुई है कमिटेड रॉंग वो सब आ गया है अपना नवीन कुमार हूं मैं अदिवकता हूं सिविल केसेज करता हूं यही कहना चाहेंगे कि जल से जल इंसाफ हो और न्याले पे विश्वास है कि इंसाफ मिलेगा जनता का दबाव है जनता त्रस्थ है काम भी नहीं हो रहा है काम भी बादित हो रहा है इसलिए तो जनता का दबाव है कि आप जल से जल इस सब जो करवाई चल रहा है वो पूरा हो और वो जो छुपाये थे तथ तो वो कोट को भी पता है वकिल साहब को भी पता है और अब सब लोग जान चुके हैं, कि वो अपराधी परविति की हैं, और इस में तो सदस्ता रध हो नहीं है, हर हाल में होना है, जिसी कि वकिल साब आप बताएं, और लेडने का हम लोग इंतजार कर रहे हैं, और सदस्ता रध होगा, और फिर से वाड में चुनाओ होगा, तो हम को जबाब देना चाहिए कि हाँ यह गलत मालस इनहा बोल रही है तो वह आ नहीं रहें डेट पे डेट बढ़ रहा है बस न्याले से यही कहना है कि जल से जल इनसाफ हो तो जनवरी में हम लोग दूब किये थिछ जनवरी में तो रिजल्ट ही आया तो अब न्याले पर करता है कि तत्यों को छुपाया गया है कागजात कावलोकन होगा तो हम लोग को विश्वास है कि हम लोग के पक्षिक नहीं होना चाहिए अब आगे यहां सिविल कोड में जो करवाई है वो होगा इसके लिए के अर्ली डिस्पोजल हो इसको लेकर कि इसका टाइम नहीं लेग जल्द से जल्द इसमें मामला में फैसला आ जाए तक्षो क्या तर्क यह कर दिया कि विदी ने यह इसमास्ट भी डिस्पोज़ ऑप इस अप्जर्वेशन हाई को डिकेस तो आपने सुन लिया क् आई-कोट मामला को संग्यान में ले लिया है जल्द से जल्द नाले पर विष्वास से कारवाई होगी तो वहीं कारवाई की जाएगी सद्धा भी जा सकती है तर्यास विद्ध देखने वाली बात है होगी क्या कोछ होता है लेकिन फिल्हाल क्या कोछ यहाँ आपने सुना और उनके अधिवक्ता क्या कुछ के वो ही आपने सुना है और वित्वाम फबरों के लिए अनवी सी 24 के साथ बने रहे हैं पत्ना से सही होगी पंकाल के साथ अब शेक्र करें